Hello friends, नमस्कार। तो आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे मैं अपना Y T studio app open कर रखा हूँ। तो मैं यहाँ पे अपने YouTube video का एनालिटिक्स आप लोग को दिखाना चाहूँगा, ठीक है। तो YouTube videos के ऊपर व्यूज इंक्रीज करने के लिए एनालिटिक्स का भी बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़ा रोल होता है। आगे आपका YouTube चैनल यदि सर्च में नहीं आ रहा है तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपका YouTube चैनल सर्च में आना बहुत ज़रूरी है। तो आगे आपके YouTube वीडियोज के ऊपर व्यूज कैसे इंक्रीज होंगे, कैसे बढ़ेंगे, और आपका YouTube चैनल सर्च में नहीं आ रहा है तो आप उसे सर्च में कैसे ला पाएंगे, तो ये सारा सब कुछ डिटेल में आगे इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। तो इसे अच्छी तरह समझने के लिए आपको इस वीडियो के साथ एंड तक बने रहना पड़ेगा, तभी आपको अच्छी तरह समझ में आ पाएगा। देन आप इसे यूज कर पाएंगे, देन आप अपने YouTube वीडियोज के ऊपर व्यूज इंक्रीज कर पाएंगे और अपने YouTube चैनल को सर्च में भी ला पाएंगे, ठीक है। आगे जो अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिएगा, और जो नए हैं, पहली बार मेरे चैनल ज्वाइन किए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब वीडियो को करते हैं शुरू। हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो को मैं दो पार्ट में पूरा करूंगा। तो फर्स्ट पार्ट में बताऊंगा कि यदि आपका YouTube चैनल सर्च में नहीं आ रहा है तो आपने क्या करना होगा जो कि आपका YouTube चैनल सर्च में आने लगे, ठीक है। और सेकेंड पार्ट में बताऊंगा कि यदि आपके YouTube चैनल के वीडियोज पर व्यूज नहीं आ रहे हैं, थोड़ा बहुत आ रहे हैं बट इंक्रीज नहीं हो रहे हैं, बढ़ नहीं रहे हैं, तो आपने क्या करना होगा जिससे कि आपके YouTube वीडियोज के ऊपर व्यूज बढ़ने शुरू हो जाएं, व्यूज इंक्रीज होने लगे, ठीक है। तो आज आपको सब कुछ पता चलने वाला है। ये वीडियो काफ़ी यूजफुल होने वाला है आपके लिए, तो वीडियो के साथ एंड तक बने रहिएगा। तो अब जानते हैं फर्स्ट पार्ट में, ठीक है। तो फर्स्ट पार्ट में जानते हैं कि आप अपने YouTube चैनल को सर्च में कैसे लाएंगे। तो, तो आपको अपने YouTube चैनल का नाम अपना और ओरिजिनल एवं यूनिक रखना है, किसी दूसरे के नाम को यूज नहीं करना है, ठीक है। यदि आप किसी दूसरे का नाम यूज करते हैं अपने चैनल नेम में, तो यदि लोग सर्च करेंगे, यदि ऑडियंस सर्च करेंगे तो उनका चैनल ही सर्च में आएगा, आपका चैनल सर्च में नहीं आएगा। तो ये गलती मत कीजिएगा। तो अब मैं क्रोम ब्राउजर ओपन करता हूँ। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद डेस्कटॉप साइट ऑन कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद अपने YouTube चैनल को लॉगिन करते हैं। जैसे कि मेरा YouTube चैनल लॉगिन किया हुआ है तो इस तरह का दिख रहा है। यदि आपका चैनल लॉगिन नहीं है तो यहाँ पे आप अपने YouTube चैनल को लॉगिन कीजिएगा, देन अपने चैनल आइकन के ऊपर क्लिक कीजिए तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। देन योर चैनल में चलिए तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे कस्टमाइज चैनल के ऊपर क्लिक कीजिए तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ सबसे नीचे देखिए आप, एक सेटिंग का आइकॉन है, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है, जैसे कि मैं कर रहा हूँ, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे देखिए कई सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे जो कि आप देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे आपने चैनल के ऑप्शन पे क्लिक करना है तो इस तरह का इंटरफेस आएगा, ठीक है।
देन यहाँ आपने कीवर्ड डालना है। तो यहाँ आप देख पा रहे हो कीवर्ड डालने का ऑप्शन है यहाँ पे। तो यहाँ पे आपने कीवर्ड डालना है। तो यहाँ पे जो कीवर्ड डालना है आपने आपने अपने चैनल का नाम डालना है। तो आपका जिस तरह का चैनल का नाम है हूबहू पहले वैसे डालिए, फिर चैनल के वर्ड को आगे पीछे करके डाल दीजिए। जो फर्स्ट में वर्ड है उसे लास्ट में डालिए और जो लास्ट में वर्ड है उसे पहले डालिए। आगे आप चैनल के नेम को कैपिटल में डालिए है तो उलट पुलट करके इधर उधर करके आगे पीछे करके चैनल के नेम को डालना है, ठीक है। तो इस तरह से आपने चैनल के नेम को डालना है। आपके चैनल नेम के अंदर जितने भी वर्ड हैं उसमें से कोई एक वर्ड भी ऑडियंस सर्च करे तो आपका चैनल सर्च में आ जाए, ठीक है। मैं आप लोग को जो बताना चाह रहा हूँ शायद आप लोग समझ पा रहे होंगे, ठीक है। कि आगे आपने अपने चैनल के अबाउट में यूजर हैंडल को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। आगे आपने अपने डिस्क्रिप्शन में भी चैनल नेम को मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना कर देने के बाद पक्का है कि आपका YouTube channel search में आने लगेगा। यदि आपका चैनल बिल्कुल ही नया है तो कुछ टाइम लग सकता है, आप वेट कीजिए और रेगुलर अपने YouTube channel पे वीडियो अपलोड करते रहिए। पक्का है कि कुछ दिन बाद आपका YouTube channel search में आने लगेगा, ठीक है। तो अब सेकेंड में जानते हैं कि आप अपने YouTube वीडियोज के व्यूज को कैसे इंक्रीज कर पाएंगे, कैसे बढ़ा पाएंगे। तो आप अपने YouTube channel पे जो भी वीडियो अपलोड करते हैं तो उसका एनालिटिक्स आपको बिल्कुल सही तरीके से करना होगा, ठीक है। एनालिटिक्स करने के बाद आपको पता चलेगा, फिर आपको समझ में आ जाएगा। फिर आपने अपने उस वीडियो के कीवर्ड को देखना है और कुछ कीवर्ड जो है आपको ऐड करना है, कुछ कीवर्ड चेंज करना है। तो इस तरह से आपको करना होगा। आपको अपने उस वीडियो का टाइटल भी चेंज करना पड़ सकता है, टाइटल में भी कुछ अमेंडमेंट करना पड़ सकता है, तो आपको करना है, ठीक है। तो आपको अपने डिस्क्रिप्शन में भी कुछ चेंजिंग करना हो तो वो भी करना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि that means आपका अपने वीडियो का एसईओ जो है बिल्कुल सही तरीके से करना होगा, ठीक है। आगे हो सकता है आपका उस वीडियो का थंबनेल अच्छा नहीं है, अट्रैक्टिव नहीं है, तो आप उसे भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। आगे मैं Y T studio app open करता हूँ। जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, मैंने Y T studio app open कर लिया हूँ। फिर देन कंटेंट में चलना है, तो कंटेंट के ऊपर मैंने क्लिक किया, देन इस तरह का इंटरफेस आया। तो यहाँ पे मैं इस वीडियो को सेलेक्ट करता हूँ और ओपन करता हूँ। जैसे कि आप लोग देख पा रहे होंगे, तो ये वीडियो ओपन हो चुका है। देन यहाँ पे नीचे आइए, तो यहाँ पे देखिए गो टू वीडियो एनालिटिक्स है, तो इसके ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे कि मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो इस तरह का इंटरफेस आया, जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे। देन ऊपर देखिए रीच का ऑप्शन है, इसे सिलेक्ट करते हैं। देन स्क्रॉल करके नीचे आते हैं, तो यहाँ पे देखिए है यूट्यूब सर्च टर्म्स। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो भी कीवर्ड इस वीडियो का सर्च किया गया है, सर्चेबल कीवर्ड है, वो यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। ये सब कीवर्ड ज्यादा सर्च किया गया है, ज्यादा ऑडियंस इसे सर्च किया है। आगे आपने क्रोम ब्राउजर में जहाँ पे कीवर्ड ऐड किए थे, जो कि चैनल नेम को ऐड किया था, वहां पे भी आपने वीडियो कीवर्ड को ऐड करना है। जिस रिलेटेड आप वीडियो क्रिएट करते हैं उस तरह के कीवर्ड को आपने वहां पे भी ऐड करना है, ठीक है।
तो इतना सब कुछ कर देने के बाद आपका YouTube चैनल भी सर्च में आने लगेगा और आपका वीडियो भी सर्च में आने लगेगा, ठीक है। फिर आपका चैनल धीरे धीरे ग्रो होने लगेगा और एक दिन आपका चैनल ग्रो भी हो जाएगा, ठीक है। लेकिन जिनका चैनल बिल्कुल नया है उन्हें थोड़ा ज़्यादा टाइम लग सकता है, लेकिन आपने YouTube पे जब काम करना है और एक सक्सेस YouTube क्रिएटर बनना चाहते हैं तो आपको कंसिस्टेंसी के साथ पेशेंस रखते हुए YouTube पे काम करना है। फिर पक्का है कि आप एक दिन सक्सेसफुल YouTube क्रिएटर बनेंगे, ठीक है। आगे आज की इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी आप लोग को बताया, आई होप कि आप लोग को अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। फिर भी यदि किन्हीं का कोई क्वारी, कोई क्वेश्चन हो तो मुझे आप इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, रिप्लाई अवश्य मिलेगा। मेरा इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, वहां से इजीली आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, देन डीएम कर सकते हैं। आगे ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा पक्का कमेंट कीजिएगा, और यदि थोड़ा भी अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। और जो फर्स्ट बार ज्वाइन किए हैं मेरे यूट्यूब चैनल, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो अब इस वीडियो को करते हैं एंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thank you, जय हिंद।